जैसा आप सभी को पता है कि जो हमारा पैसा होता है वो बैंक में जमा होता है और हम उसको बैंक में एक सेफ जगह समझ करके जमा करते हैं और बैंक से ही जो भी होता है हमारा लेन देन चलता रहता है। आज हमारा पैसा जो है बैंक में भी सुरक्षित नहीं रह गया है, क्योंकि कई ऐसे ठग और ऑनलाइन ठगी के शिकार हो रहे हैं, डिजिटल माध्यम से अरेस्ट हो रहे हैं लोग और आपका पूरा पैसा, आपका अकाउंट जो है खाली हो जा रहा है। अब इसमें जो साइबर ठग होते हैं, इस टाइप के स्कैनर होते हैं, आपको मीठी मीठी बातों में और आपको कई किस्म के लालच दे करके आप ठगी के शिकार हो जा रहे हैं और आपके पैसे सारे खाता खाली हो जा रहा है आपका।
नमस्कार दोस्तों, मैं गणेश मेहता, स्वागत आपका मेरे एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, अभी सुबह के सात बज रहे हैं। आज आसमान में बादल है। बने रहिए हमारी वीडियो में, आगे बहुत कुछ होने वाला है, आपको मैं आप जागरूक करने वाला हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, आजकल ऑनलाइन लोग ठगी के शिकार हो जा रहे हैं और लोगों के बैंक अकाउंट पूरे खाली हो जा रहे हैं। आपको सावधान रहने की पूरी मैं सुझाव दूंगा और कैसे लोग ठगी का शिकार हो रहे हैं, कैसे उनके अकाउंट से पूरा पैसा गायब हो जा रहा है और इस तरह से जालसाज वाले लोगों से, ठग लोगों से आपको बचना है। आपके पास फ़ोन कॉल आएगी या मैसेज आएगा या कोई लिंक आएगा, इस तरीके से आपका अकाउंट का पूरा पैसा सब उड़ जाएगा, आप देखते रह जाओगे। तो दोस्तों, आजकल जैसे कि हमारा आधार हर जगह लिंक रहता है, तो उसके ज़रिए भी लोग पता लगा लेते हैं और उससे आपका नाम, मोबाइल एड्रेस सब कुछ से पता लगा करके आपको किसी भी विभाग का अधिकारी बन करके आपसे मीठी मीठी बातें करके और कहेंगे कि जैसे आपका बिजली का बिल जमा नहीं हुआ है, अगर आप बिल जमा नहीं करोगे तो आपका कनेक्शन हम काट देंगे। इस तरीके से लोगों को डराते हैं। अगर आपके पास गूगल पे, फ़ोन पे है तो आप अभी इस पैसे को ऑनलाइन जमा कर दो और हम जमा कर देंगे, आपका कनेक्शन नहीं कटेगा बिजली का। तो लोग सोचते हैं कि यार हाँ, अगर किसी के पास अगर ऐसी बात हुई है, इसने बिजली का बिल जमा नहीं किया है, तो वो लोग सही मानेंगे उस बात को और पैसा जैसे ही जमा करेंगे तो इतना नंबर दबाओ, ये दबाओ करके सारा आपका अकाउंट खाली कर देंगे। जैसा कि लोग बैंक से लोन निकालते हैं, लोन में भी एक एलआईसी एलआईसी भी खोली जाती है लोन के साथ में, तो वो लोग बैंक अधिकारी बन के कहते हैं कि आपके जो है लोन में जो एलआईसी खोल रखी है आपने, उसमें पैसा जमा नहीं हो रहा है और आप ऑनलाइन पैसा जमा करो और नहीं तो आपको जो है इसमें जो है आपका एलआईसी जो है बंद हो सकती है या इसमें ज़्यादा आपको पेनल्टी लग सकती है। इस तरीके से बात करेंगे तो आपको ऐसी जगह पर भी सावधान रहना है। आपके पास अज्ञात नंबर पर वीडियो कॉल आएगी। वीडियो कॉल आने के बाद में उसमें कोई जो डीपी लगी होती है किसी पुलिस अधिकारी की होगी और वो अपना को पुलिस अधिकारी बता करके कहेगा कि आपका लड़का हमारे गिरफ्तार में है और चार लड़कों के साथ चोरी में पकड़ा गया या रेप केस में पकड़ा गया और वहाँ पर रोले चिल्लाने की भी जैसी आवाज़ें आएंगी और कहेंगे कि मैं अभी आपके लड़के से बात कराऊंगा और आपको अगर इसको छुड़वाना है तो इतना इतना पैसा हमारे इसमें इस पर पैसा ट्रांसफ़र करो और ले दे करके हम इसको रफा दफा कर देंगे। इस तरीके का भी जालसाज हो रहा है आजकल। आजकल एक कस्टम अधिकारी बन करके वो कहेगा कि आपका पार्सल कहीं कोरिया जा रहा था या थाईलैंड जा रहा था, इस तरीके से कहेगा कि आपके पार्सल में ड्रग्स मिला है, हथियार मिला है और ऐसे अनावश्यक चीज़ें मिली हैं जो कि फलाने फलाने स्टेशन पर पकड़ा गया और आपका आधार नंबर भी बता देंगे और इस आधार पर जो है आधार नंबर से भी आपको जो है डरा देंगे। आप सोचोगे कि भाई मेरे साथ कोई ना कोई धोखाधड़ी हो गई है, तो इसको बचने के लिए आपसे वो मोटी रकम मांगेंगे। रकम नहीं मांगेंगे मतलब आपको कहेंगे कि इतना पैसा आप हमारे उसमें पहले डालो और वहाँ पर उनकी पूरी सेटअप होती है और पूरे उनके अपने वकील, जज और कस्टम अधिकारी, पुलिस अधिकारी सब बन करके वो लोग रहते हैं और आपको बीच बीच में उनकी फ़ोटो भी दिखाएंगे। ये चीज़ होती है वीडियो कॉलिंग के द्वारा, ऐसी चीज़ दिखाते हैं ये लोग और इससे भी बच के रहना है। अगर आप साफ़ सुथरे हैं तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपको डिजिटल अरेस्ट कर देंगे ये लोग और पूरा पैसा आपका बैंक अकाउंट खाली कर देंगे। ऐसे केसों में बड़े बड़े लोग करोड़ों रुपया गंवा चुके हैं। आए दिन सोशल मीडिया में ऐसी बातें खूब शेयर हो रही हैं। अगर आपके पास कोई इस तरीके का फ़ोन कॉल आता है तो आप अपने लेवल पर ही उसको न सुलझाएं। आप अपने घर वालों से, आस पड़ोस वालों से भी जो है, जानकार लोगों से भी इसके बारे में सुझाव लें। और पहली बात तो फ़ोन को काट दें। अगर वो बार बार फ़ोन कर रहा है तो इस फ़ोन नंबर को आप पुलिस स्टेशन में, पुलिस में आप कंप्लेंट कराएं और इन जालसाजों से, इन ठगों से और इन साइबर जो डिजिटल अरेस्ट वाले हैं इनसे बचें, नहीं तो आपका पूरा खाता बर्बाद हो जाएगा, आप हाथ मसलते ही रह जाओगे। फ्रॉड का भी जो है नया नया तरीका अपनाया जा रहा है। और आजकल जैसे दिवाली का टाइम आने वाला है, कोई कंपनी बन करके आपको जो है प्रलोभन देगी कि भाई आपको जो है फलानी चीज़ की लॉटरी निकली है या आपके नाम से गाड़ी निकली है और या इस चीज़ में काफ़ी ऑफ़र चल रहा है, अगर आपको चाहिए तो हम आपको ये चीज़ दे सकते हैं ऑफ़र में, तो आपको कुछ कैश जमा करना होगा। इस तरीके से भी आपको जो है मोबाइल नंबर से भी आपको ये लोग पैसा जमा करवाएंगे और उसके बाद आप ठगी के शिकार हो जाओगे। एक और तरीका, आपको मोबाइल कंपनी का अधिकारी बनकर के फ़ोन करेगा आपको कि आपकी सिम बंद होने वाली है 24 घंटे में, अगर आपको सिम को जो है सुचारू रूप से चलाना है तो इतना नंबर दबाएं, इतना नंबर दबाएं, यानी कि आपको नंबर में उलझा करके आपका अकाउंट खाली कर देगा वो। तो ऐसा कुछ नहीं है, आपको जो है सिम अधिकारी बन करके सिम कार्ड के द्वारा भी इस तरीके से भी आजकल नया नया लूटा जा रहा है आपका सिम कार्ड के ज़रिए से भी। तो आपके पास किसी भी प्रकार की अनजान कॉल आती है, अनजान लोगों की बातें आती हैं, तो उसको बिल्कुल नज़रअंदाज करें और उनकी बातों में ना आएँ। कई तरीके के फ्रॉड हो रहे हैं आजकल, अब जो इस महीने हो रहे हैं अगले महीने और भी नए फ्रॉड होंगे, तो आपको सावधान रहने की चेतावनी देता हूं मैं। किसी भी प्रकार की धोखाधड़ी किसी भी इंसान के साथ हो सकती है। और आप अपना मोबाइल का जो नेट हमेशा ऑन रहता है इसको बंद करने की कृपा करें। और ये लोग देखते हैं कि आ, कब आदमी ऑनलाइन है या नहीं है, इस तरीके से फिर ठगी के शिकार होते हैं। ऐसे भी दिवाली का समय आ रहा है, अगर आप दुकान से लेन देन कर रहे हैं, ग्राहक जो दुकानदार आपको पैसा वापस करता है उस पैसे को भी ध्यान से देखें, ऐसे ही जेब में न डालें, हो सकता है आपके पास नकली नोट भी हो सकते हैं। तो दुकानदार भाइयों से भी मैं यही कहूँगा कि आप जब भी दुकान में ग्राहक से पैसा लेते हैं तो पैसे को देख करके लें, कहीं नकली नोट भी हो सकते हैं, क्योंकि ऐसे पीरियड में जो है त्योहारों के सीज़न में जो है नकली नोटों का भी काफ़ी सुनने में आया है, प्रचलन हो जाता है और लोग पैसे को इधर उधर खपाते हैं नकली नोटों को। तो पैसा लेते समय देते समय पक्का ध्यान रखना है, ये आपकी जवाबदारी है। पैसे को ऐसे ही पर्स में नहीं डालना है, उसको पूरा ध्यान से उलट पुलट करके देखना है।
तो बाकी सब ठीक है। मैंने आपको साइबर ठगों के बारे में, आप सावधान रहें, सचेत रहें और आपकी गाड़ी कमाई जो है दो मिनट में चट हो सकती है। और बाकी सब ठीक है। अगर आपके पास इस तरीके के कोई फ़ोन कॉल आते हैं तो उनको जो है अपने आसपास भी शेयर करें, न कि आप चुपचाप बैठे रहें, क्योंकि आपकी सावधानी से दूसरे को भी सहारा मिल सकता है। तो बाकी सब ठीक है। धन्यवाद। जय देवभूमि, जय uttarakhand.